नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, आपको मालूम है कि लोकसभा चुनाव के तारीखों का ऐलान हो चुका है और आपको Live Cities लगातार दिखा रहा है कि किस सीट पर कैसा माहौल है। हम आपको लगातार दिखा रहे हैं कि किस सीट से कौन आगे चल रहा है और किस सीट पर कौन पछड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आज हम इसी मुद्दे पर सीधी बातचीत करेंगे Jehanabad से एनडीए के प्रत्याशी चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
धन्यवाद आपको भी।
जी जी।
और हमको लगता है कि जिस तरह से Jehanabad loksabha क्षेत्र में
हम्म।
उम्मीदवार हमको उतारा गया है, इसके लिए सबसे पहले हम एनडीए के सभी नेताओं को धन्यवाद देते हैं आपके माध्यम से।
हम्म। हम्म हम्म।
और Jehanabad संसदीय क्षेत्र में हम, मेरा कार्यकाल पूरा हो रहा है पाँच साल का, और हम बराबर उस क्षेत्र में भ्रमण करते रहे।
जी। हम्म हम्म। हम्म। ठीक है।
हम बताना चाहेंगे आपको कि लगभग पाँच साल में अट्ठारह सौ दिन होता है, अभी दो महीना बाकी है, और वो दो महीना को अगर माइनस कीजिएगा, इसके बाद करीब लगभग ग्यारह सौ दिन हम क्षेत्र में रहे हैं।
हम्म हम्म। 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 ठीक है।
उसका हमारे पास जहाँ गए हैं हर जगह का विजुअल है और कंप्यूटर में फीड है हमारे पास कि कहाँ गए, किस गांव में गए, किन से मिले, विथ पिक्चर पिक्चर और क्या समस्या था वहाँ का, सब कुछ है मेरे रिकॉर्ड में।
हम्म। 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 सब कुछ है आपके पास रिकॉर्ड में। अच्छा चंद्रवंशी जी, हम आपसे जानना चाहेंगे कि लगातार आप Jehanabad का भ्रमण कर रहे हैं, सबसे पहले तो आप हमको ये बताइए कि Jehanabad में माहौल कैसा है?
और देखिए, माहौल Jehanabad में आदरणीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी के साथ और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री जी के साथ जो वोटर हैं वो इंटैक्ट खड़ा है, उनमें कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है।
हम्म। हम्म।
जो तथाकथित कुछ लोग हैं, चाहे तो कहिए उनको कि उनका यही फितरत है या कहीं न कहीं से गाइड हो रहे हैं, वो उन्हीं लोगों के द्वारा इस तरह का दुष्प्रचार किया जा रहा है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और नहीं तो Jehanabad के बारे में जिस तरह से मीडिया में बातें आ रही है, हम भी कहीं कहीं देखा है, इसलिए आपको हम बताना चाहते हैं
जी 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 जी। हम्म।
कि कहीं कुछ बात ऐसा नहीं है। कल हम खिजरसराय में पंद्रह विलेज का भ्रमण किया दिन भर में, कहीं कोई उस तरह का वातावरण नहीं दिखाई पड़ा।
हम्म। जी। हम्म।
सब लोग बहुत हमारे साथ मिलजुल करके अपनी बात को रखा और अपनी समस्या को बताए और हम खूब बखूबी बैठ कर के सुने और बहुत सौहार्दपूर्ण वातावरण में बात हुई।
हम्म। ठीक है। हम्म। जी। हम्म। मतलब आप कह रहे हैं कि माहौल एकदम अच्छा है, सब फर्स्ट क्लास है। लेकिन हम आपसे जानना चाहेंगे चंद्रवंशी जी कि बीते कुछ दिनों से कुछ वीडियोस हैं जो सोशल मीडिया पर धड़ल्ले के साथ वायरल हो रहे हैं। सीधा सवाल चंद्रवंशी जी से मेरा यही होगा कि क्या वाकई में Jehanabad के भूमिहारों को भूल गए थे आप?
देखिए, ये संभव हो ही नहीं सकता है।
हम्म।
जो बात लोग बोल रहे हैं, एक बात तो हम आपको बताना चाहेंगे कि कुछ लोगों के द्वारा जो तथाकथित लोग हैं या कहीं से प्रायोजित हैं और इस काम को कर रहे हैं, कहीं से गाइड हो रहे हैं और उन्हीं लोगों के द्वारा यह कार्य किया जा रहा है।
हम्म। जी। अच्छा, कहीं से गाइड हो रहे हैं। जी। हम्म।
पूरे Bhumihar समाज के लोग वैसे नहीं हैं। ये समाज बहुत ही बुद्धिजीवी है और बहुत ही समझदार समाज है, बहुत ही विकसित समाज है।
हम्म। हम्म।
इन लोगों के द्वारा जो भी कार्य होता है बहुत सोच समझ के निर्णय लिया जाता है और इस तरह का प्रचार प्रसार का जो माध्यम लोगों ने अपनाया है वो स्तर ये लोग नहीं अपना सकते हैं।
हम्म। हम्म। जी जी।
हमको ऐसा कभी विश्वास हो नहीं सकता है।
हम्म।
और दूसरी बात हम आपको बताना चाहते हैं कि आप को जो वीडियो में दिखाया जा रहा है कि Bhumihar समाज को हम भूल गए हैं, तो यह बात एकदम एक सौ परसेंट गलत है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। मतलब आप सिरे से खारिज कर रहे हैं?
हाँ, एकदम खारिज कर रहे हैं।
जी।
हम आज भी उनके सेवा में हाजिर हैं और हमको मौका मिला तो कल भी इससे बेहतर काम करके उनको हम दिखाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और पाँच साल हम रहे एमपी के रूप में Jehanabad में, एक भी घटना नहीं घटी।
जी जी जी। हम्म।
शांतिपूर्ण ढंग ढंग से पाँच वर्ष का टेन्योर पूरा हुआ है।
हम्म।
लेकिन इसके पहले जो Jehanabad की स्थिति थी कि कहीं न कहीं गुटबाजी, कहीं झगड़ा, कहीं फंस केस में फंसाने का काम, यह सब काम
हम्म। जी। हम्म। हम्म। बंद हो गया जब आप आए तो।
जब हम आए तब से एकदम बंद है।
जी। अच्छा।
और कोई भी व्यापार करने वाले, ठेकेदारी करने वाले लोग ईमानदारी से बोले कि हम हमारे द्वारा किसी तरह से प्रताड़ित किया गया या किसी तरह का से परेशान किया गया, तो इस तरह से सब लोग बहुत निश्चिंत होकर के व्यापारी या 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 लोग, सब लोग इतने।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। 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 ठीक है। जी। सब आपसे खुश हैं और आप ये कह रहे हैं कि आपको सिर्फ बदनाम करने की कोशिश हो रही है। ठीक है चंद्रवंशी जी, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आपको मालूम है ना कि महागठबंधन से कौन है? Surendra yadav हैं। आपको याद होगा कि 2019 में क्या हुआ था, कुछ ही मतों से वो हारे थे। क्या लगता है इस बार कहीं कठिन वाली टक्कर तो नहीं हो जाएगी दोनों के दरमियान?
देखिए, हम इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं, चूँकि हम संगठन चालीस वर्षों तक संगठन का काम किया है।
हम्म।
बिहार का कोई ऐसा प्रखंड नहीं है, जिला नहीं है जहां हम भ्रमण नहीं किए हैं और संगठन से हम यहां आए हैं। आदरणीय मुख्यमंत्री जी हमको यहां जो ला करके टिकट दिए हैं तो मेरे कार्यों को देख करके दिए हैं।
हम्म। जी।
और हम आपको बताना चाहते हैं कि jehanabad seat हम एक लाख से ऊपर वोट से जीतेंगे, ये हम दावे के साथ कहते हैं।
अच्छा, बड़ा दावा कर रहे हैं आप Live Cities पर।
हम आपको बता रहे हैं, आप रिजल्ट होगा देखिएगा।
जी। हम्म हम्म।
क्योंकि यह बात हम परिलक्षित नहीं कर सकते हैं अभी कि कौन सा वोट हमारे साथ उस वक्त नहीं था, कौन सा वोट अब चौबीस में हमसे जुड़ेगा और कौन सा वोट हमसे हटेगा।
हम्म। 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 हम्म।
यह बात हम इसका विस्तार से तो नहीं बता सकते हैं क्योंकि चुनाव है, लेकिन हमको जो मेरा आकलन है उसके बारे में आपको हम बताने का काम किया है कि जिस तरह से आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का सपना है कि अबरी बार चार सौ पार, तो आज तीसरी बार भी मोदी सरकार, यह निश्चित रूप से सत्य होगा और उसमें Jehanabad का भी लोकसभा सीट एक काउंटिंग में आएगा, उस चालीस में यह भी एक अंक शामिल रहेगा।
जी। हम्म। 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 तीसरी बार भी मोदी सरकार। जी जी। हाँ। हम्म। हम्म। Surendra yadav से डर लग रहा है, घबराहट हो रही है, हैं?
अरे अरे हमको कोई डर लगने, हमको क्या डर लगेगा?
सच्चाई के साथ कह रहे हैं ना?
हम एकदम आपको ईमानदारी पूर्वक कहते हैं कि न कभी हम किसी से डरे हैं, न डरेंगे, जनता का सेवा करेंगे, जमा जनता का सेवा करते आए हैं और आगे कहीं कोई गलती हुई होगी उसको सुधार करके और बेहतर तरीके से हम क्षेत्र का विकास का काम करेंगे और जनता के सेवा में हाजिर रहेंगे।
जी। हम्म। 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 ठीक है, हाजिर रहेंगे। लेकिन हम आपको बता दें कि इस बार Jehanabad का रण जीतना आसान नहीं होने वाला है चंदेश्वर जी, क्योंकि आपको मालूम है कि एक तरफ तो आप हैं, दूसरी तरफ surendra yadav हैं, तीसरी तरफ Bhumihar नेता Ashutosh kumar हैं और चौथी तरफ खबर तो ये भी आ रही है कि अरुण कुमार भी हैं। कैसे जीतिएगा? चौतरफा चक्रव्यूह है, भेद पाइएगा इस चक्रव्यूह को?
देखिए, हम आपको अभी बताया कि हमारे पास जो हमारे समर्थक हैं, जो जनता मालिक हैं, जिनका निर्णय से हम चुनाव जीतेंगे, उनके मन में कहीं न कहीं निश्चिंत होकर के स्थिर हो गया है मेरा वोटर।
जी। हम्म। हम्म।
और वोट के दिन देखिएगा कि कैसे हमारी जीत होती है और कितना वोट से हम जीतते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म।
इसके पहले भी उन्नीस के चुनाव में भी इसी तरह का माहौल था, ऐसा नहीं है कि इससे बेहतर माहौल नहीं था।
हम्म। हम्म।
उस समय भी यही आकलन होता था कि सबसे रद्दी स्थिति अगर किसी का है तो एनडीए के उम्मीदवार Jehanabad का है, लेकिन हमको हमारा विजय हुआ।
अच्छा। जी, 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 बिल्कुल।
और आगे भी हम दावे के साथ कहते हैं कि इस बार तो कहीं कोई संदेह है ही नहीं, निसंदेह हम उस चुनाव जीतेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा। जी।
और हम दावे के साथ कहते हैं कि वो सीट हम जीत के आप लोगों को दिखाएंगे।
जी। जीत कर दिखाइएगा। साफ कह रहे हैं कि जीत में तो कोई लेकिन किंतु परंतु है ही नहीं। अच्छा, एक और सवाल का जवाब दीजिए चंदेश्वर जी, हम आपसे जानना चाहेंगे, लगातार भ्रमण कर रहे हैं आप, तो जब जनता के बीच जा रहे हैं तो कौन-कौन से ऐसे मुद्दे हैं जनता के जो चाहती है जनता कि उसका समाधान हो? इस बार कौन-कौन से मुद्दे हावी हैं?
देखिए, हम तो आपको कुछ मुद्दे हैं।
हम्म, हम्म।
वैसे तो आदरणीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा इतना विकास किया गया है बिहार में कि कोई ऐसा गांव का कोई व्यक्ति नहीं है जिसके यहाँ विकास का लाभ नहीं पहुंचा है।
हम्म, जी। हम्म।
लेकिन अब कोई ऐसा गांव नहीं है जहां रोड नहीं है, कोई ऐसा गांव नहीं है जहां बिजली नहीं है, कोई गांव ऐसा नहीं है जहां नल से जल नहीं मिल रहा है, कोई ऐसा गांव नहीं है जहां स्कूल का भवन नहीं है, और कोई ऐसा जगह नहीं है, ब्लॉक नहीं है कि जहां अस्पताल नहीं है।
हम्म। जी, जी। हम्म।
और institution, ITI, polytechnic college, engineering college, medical college, इन सब पटना में चंद्रगुप्त विश्वविद्यालय की स्थापना आदरणीय मुख्यमंत्री जो यहाँ काम किए हैं, एक एमपी से विकास का जो काम हो सकता है उसका जो सिस्टम है वो सिर्फ एक ही है कि वो समस्या जो जनता का है उसको ग्रहण करे, उसकी उसकी जानकारी प्राप्त करे और उसके लिए प्रयास करे उसका निदान के लिए।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। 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 जी। हम्म। जी, जी। हम्म।
तो हमने लगातार पूरे क्षेत्र से जो भी समस्या रोड का आया तो रोड विभाग से हम पत्राचार किया।
हम्म। हम्म। ठीक है।
अगर इरिगेशन से संबंधित समस्या आया तो इरिगेशन से विभाग से हम संपर्क किया।
जी। अभी भी हमने देखा कि लाइन लगी हुई थी आपके आवास पर, तो लोग अपनी अपनी समस्या लेकर आ रहे थे आपके पास, आप समाधान भी कर रहे हैं, झटपट फोन भी लगा दिया हमारे सामने।
हाँ, तो और आप देखे होंगे कि क्विक हम आप मन यही मेरा है, यही मेरा, आप देख रहे थे कि हम बाहर बैठे हुए थे और मेरा गेट खुला रहता है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म।
यहाँ आने के लिए किसी को किसी के परमिशन की ज़रूरत नहीं है, न कोई विशेष गार्ड हमारे पास।
अच्छा। एमपी साहब का गेट हमेशा खुला रहता है लोगों के लिए।
खुला रहता है, एकदम खुला रहता है, आप किसी से पूछ सकते हैं।
जी। हाँ।
यहाँ अगल बगल के लोग से भी पूछेगा तो पता चल जाएगा कि इनका गेट दस बजे रात तक खुला रहता है, सवेरे आठ बजे से।
जी। अच्छा। जी।
और हम क्षेत्र में भी अगर जाते हैं तो सर्किट हाउस में अगर गए, Jehanabad या अरवल तो सर्किट हाउस में हम किसी रूम में नहीं बैठते हैं, जो सामूहिक सोफा लगा रहता है वहीं बैठते हैं, जनता के बीच में बैठते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म। ठीक है।
उसका भी विजुअल हमारे पास है, वो भी जब हम बैठे हैं तो सब जगह फोटो आया है, वो आज तक का फोटो सब शुरू से अभी तक का है।
अच्छा। हाँ जी। अभी तक का फोटो। एक आखिरी सवाल, एक आखिरी सवाल हम आपसे जानना चाहेंगे कि देखिए, अगर इस बार भी आपको जनता मौका देती है, क्योंकि ये तो जनता के मूड पर है, जनता जनार्दन है, अगर मौका मिलता है आपको तो 2019 में कौन-कौन से ऐसे काम हैं जो अधूरे रह गए थे अब तक, जो इस बार अगर मौका मिलता है तो आप पूरा कीजिएगा?
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि Jehanabad क्षेत्र जो है वो कृषि प्रधान डिस्ट्रिक्ट है और शिक्षा से जुड़ा हुआ वो लोकसभा क्षेत्र है।
हम्म।
तो हमारा सबसे पहले रहेगा कि कृषि से संबंधित जो समस्याएं हैं, जैसे जल की व्यवस्था हो कि जिसे कृषि आसानी से कृषक कर सकें, और दूसरा शिक्षा के क्षेत्र में जो कमियां हैं उसको दूर करेंगे हम, और बड़े इंस्टीट्यूशन Jehanabad में आए हमारे लोकसभा क्षेत्र में, इसके लिए हम प्रयास करेंगे।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी। हम्म। हम्म।
वोकेशनल ट्रेनिंग की बहुत बड़ी ज़रूरत है Jehanabad में, जो अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या है उसको उसके निदान के लिए Jehanabad में वोकेशनल ट्रेनिंग का भारत सरकार से हम मांग करेंगे, बिहार सरकार से मांग करेंगे कि वहाँ स्थापना की जाए, जिससे कि वहाँ के गरीब बच्चे वोकेशनल ट्रेनिंग करके और अपना पैरों पर खड़ा हो सके।
जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म।
और ऐसे भी हम बताते हैं कि आपको Jehanabad loksabha क्षेत्र में कई एक नर्सिंग कॉलेज बिहार सरकार खोल चुकी है, कई एक आपको आपको एक्सरे पारा मेडिकल इंस्टीट्यूट खुल चुका है जिसमें बच्चे ट्रेनिंग कर रहे हैं, लेकिन और हम उसके लिए प्रयास कर रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी। और क्या-क्या करेंगे वो आपने बताया है हमें कि अगर इस बार मौका मिलता है तो क्या कुछ करेंगे चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी जी।
हाँ।
देखिए, फहरिस्त लंबी है, बता दिया है कि क्या कुछ करेंगे और ये भी बता दिया है कि उस वायरल वीडियो का सच क्या है, उस वायरल वीडियो की इनसाइड स्टोरी क्या है। तो ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।